अभी आपने देखा कि इस अभिक्रिया में अभिकारक ए के एक मोल क्रिया करके अभिकारक बी के एक मोल बनाते हैं। इस अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया वेग हम किस प्रकार लिखते हैं? Minus delta A by delta T is equal to plus delta B by delta T. लेकिन ये जरूरी नहीं है कि किसी भी अभिक्रिया में सिर्फ एक ही अभिकारक हो या फिर उनके एक से अधिक अभिकारक भी हो सकते हैं और उनके मोलों की संख्या भी एक से अधिक हो सकती है। उदाहरण के लिए एक हम सामान्य अभिक्रिया लेते हैं जिसमें कि अभिकारक ए के एक ए मोल अभिकारक बी के बी मोल से क्रिया करके अभिकारक सी के सी मोल, उत्पाद सी के सी मोल तथा उत्पाद डी के डी मोल बनाते हैं। यहाँ पर आपको जो small A, small B, small C और स्मॉल डी दिख रहे हैं, इन्हें हम स्टोक्योमेट्रिक गुणांक, स्टोक्योमेट्रिक कोफिशिएंट कहते हैं। ये वो नंबर होते हैं जिन्हें हम रासायनिक अभिक्रिया को संतुलित करने के लिए अभिकारकों या उत्पाद के सामने लिखते हैं। उदाहरण के लिए एक अभिक्रिया लेते हैं हम। मान लीजिए यहाँ पर मरकरी लिक्विड क्लोरीन गैस से क्रिया करता है और एक मोल मर्क्यूरिक क्लोराइड सॉलिड के बनाता है। इस अभिक्रिया के लिए जब हम अभिक्रिया वेग लिखेंगे तो ये होगा, क्योंकि मरकरी और क्लोरीन यहाँ पर दोनों अभिकारक हैं और इनकी सांद्रता समय के साथ कम होती है, तो इसके लिए अभिक्रिया वेग होगा minus delta H G, H G by delta T is equal to minus delta C L two by delta T is equal to plus H G C L delta H G C L two by delta T. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि, अ, अभिकारकों यानी कि मरकरी सी एल टू के एक एक मोल अभिक्रिया करके मरकरी क्लोराइड के एक मोल बनाते हैं। तो यहाँ पर सभी के स्टोक्योमेट्रिक गुणांक आपस में समान हैं। यहाँ पर चूंकि हम जानते हैं कि अभिक्रिया में, अ, किसी भी अभिक्रिया में अभिकारकों की सांद्रता में कमी की दर उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि के दर के समान होती है, तो चूंकि इस अभिक्रिया में सभी के स्टोक्योमेट्रिक गुणांक समान है, इसलिए हम इनका अभिक्रिया वेग आसानी से इस प्रकार लिखते हैं। अब एक और अभिक्रिया पर विचार करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हाइड्रोजन गैस के एक मोल आयोडीन गैस के एक मोल से क्रिया करके हाइड्रोजन आयोडाइड के दो मोल बनाते हैं।
यहाँ पर हाइड्रोजन के ह्रास की दर यानी कि इसके डिसअपियर होने की दर और आयोडीन के डिसअपियर होने की दर, ये दोनों एक दूसरे के समान हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हाइड्रोजन और आयोडीन के डिसअपियर होने की दर यानी कि अभिकारकों के डिसअपियर होने की दर हाइड्रोजन आयोडाइड उत्पाद की वृद्धि की सांद्रता में वृद्धि की दर के बराबर नहीं है, जबकि यहाँ पर उत्पाद जिस तरह से बन रहा है वह अभिकारकों के की तुलना में दुगनी तेजी से बन रहा है। और हम ने देखा कि अभिकारकों की जो ह्रास की दर है वह उत्पादों के उत्पन्न होने की दर के समान होनी चाहिए। अतः हमें हाइड्रोजन आयोडाइड की जो सांद्रता है ये उसको क्या करना होगा, क्योंकि ये दुगने वेग से बन रहा है तो हमें उसको आधा करना होगा। यानी कि हम इसके लिए यदि अभिक्रिया वेग लिखते हैं तो उसे हम इस प्रकार से लिखेंगे, minus delta H two by delta T is equal to delta I two by delta T is equal to plus one by two यानी कि half delta H I by delta T, क्योंकि हाइड्रोजन आयोडाइड के बनने की दर दुगनी है और हमें उनको क्या करना है, अभिकारकों की ह्रास होने की दर, उनकी कमी की दर के बराबर लाना है, इसलिए हमको उसको आधा करना होगा। इस तरह से हम देखें कि अभिकारकों के ह्रास होने की दर और उत्पादों के उत्पन्न होने की दर, इनको बराबर करने के लिए वास्तव में हम कर क्या रहे हैं, हमने यहाँ पर हाइड्रोजन आयोडाइड के सामने जो स्टोक्योमेट्रिक गुणांक दो लिखा था उसी से ही हमने डेल्टा एच आई को भाग दे दिया है। यानी कि अभिक्रिया की दर लिखते समय हम अभिकारकों की सांद्रता में कमी की दर को उसके स्टोक्योमेट्रिक गुणांक से भाग देंगे। इसी तरह से उत्पादों के सांद्रता में वृद्धि की दर को भी हम उसके स्टोक्योमेट्रिक गुणांक से भाग देंगे और इस तरह से हम अभिक्रिया की दर को ज्ञात करेंगे। इसी तरह यहाँ पर आप एक और उदाहरण ले सकते हैं। हमारे सामने है two N two O five gas is equal to four N O two gas plus O two gas, यानी कि नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के दो मोल अपघटित होकर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के चार मोल बना रहे हैं और ऑक्सीजन गैस के एक मोल बनाते हैं। तो इसके लिए हम रेट ऑफ रिएक्शन किस प्रकार से लिखेंगे, यहाँ पर हमने नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड अभिकारक है और इसकी सांद्रता समय के साथ कम होगी, तो इसके लिए होगा माइनस, यहाँ पर आप देख रहे हैं सामने जो स्टोक्योमेट्रिक गुणांक दो लिखा हुआ है तो हम इसको दो से भाग देंगे तो ये हो जाएगा minus one by two delta N two O five by delta T.
Is equal to, यहाँ पर फिर हम लिखेंगे NO2 के लिए, तो NO2 क्या है, उत्पाद है, और इसलिए यहाँ पर आएगा plus one by four delta NO two by delta T is equal to plus delta O two by delta T. तो इस तरह से जो स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट लिखे होते हैं उनका भाग देकर हम किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को की दर को चाहे उत्पाद के केस के संदर्भ में या फिर अभिकारकों के संदर्भ के केस में हम उनको एक दूसरे के बराबर कर सकते हैं। एक बात यहाँ पर और ध्यान देनी है कि जब हम रेट ऑफ रिएक्शन लिख रहे हैं तभी हमें स्टोक्योमेट्रिक गुणांकों का उपयोग करना है और उनका भाग देना है। लेकिन यदि हम केवल किसी एक अभिकारक के सांद्रता में कमी की दर को निकालते हैं या फिर हम केवल एक उत्पाद के उत्पन्न होने की दर को ज्ञात करते हैं तो वहां पर हमें स्टोक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट का उपयोग नहीं करना है। यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन जब हम नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के केस में निकालेंगे या नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के डिसअपियर की दर निकालेंगे तो वहां पर हम क्या लिखेंगे, सिर्फ minus delta N two O five by delta T. इसी तरह से हम यदि केवल नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की बनने की दर निकालेंगे तो वहां पर हमें होगा जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा वो delta N O two by delta T के बराबर होगा। यहाँ पर हम स्टोक्योमेट्रिक गुणांक का उपयोग नहीं करेंगे, लेकिन जब हम रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे वहाँ पर हमें स्टोक्योमेट्रिक गुणांक से रेट ऑफ रिएक्शन को भाग देना है और इस तरह से हम सही रेट ऑफ रिएक्शन निकाल पाएंगे। चलिए इसी तरह से हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के अपघटन का ही है, जिसमें अभिक्रिया है two N O two gas is equal to four N O two gas plus O two gas. यहाँ पर आपको जब नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के विघटन की दर ज्ञात की गई तो देखा गया नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड की प्रारंभिक सांद्रता ये two point three three mole per litre थी, जो कि एक सौ चौरासी मिनट के बाद, है ना, एक सौ चौरासी मिनट के बाद ये घटकर 2.08 मोल पर लीटर रह गई, यानी कि अभिकारक की सांद्रता में कमी आई। अब आपको दिया गया है कि इस अभिक्रिया की औसत वेग, रेट ऑफ रिएक्शन ज्ञात कीजिए, या दूसरा दिया गया है कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, है ना, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के उत्पन्न होने की दर, अपीयर होने की दर ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे rate of reaction. Rate of reaction के लिए हम लिखेंगे यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन या आर एवरेज, क्योंकि औसत दर निकालने के लिए दिया गया है, तो आर एवरेज ये बराबर हो जाएगा minus one by two delta N two O five by delta T is equal to plus one by four delta N O two by delta T plus is equal to plus delta O two by delta T के।
अब यहाँ पर हम इनकी वैल्यू लिख देते हैं। अब आपने देखा कि जो, अ, यहाँ पर डेल्टा एन टू ओ फाइव यानी कि सांद्रता में परिवर्तन यहाँ पर दिया हुआ है, और सांद्रता में परिवर्तन हम क्या निकाल, कैसे निकालते हैं, अ, फाइनल है ना, concentration, final concentration minus initial concentration. तो यहाँ पर R average is equal to लिखेंगे minus one by two, final concentration आपके सामने दी गई है टू पॉइंट जीरो एट माइनस जो इनिशियल कंसंट्रेशन है वो है two point three three mole per litre. इसी तरह से डेल्टा टी यहाँ पर हमारे पास, अ, टाइम जो पीरियड है वो दिया हुआ है वन एटी फोर मिनट। यदि यहाँ पर, अ, सेकंड में निकालना होता तो हम one eighty four into sixty कर देते हैं, लेकिन हमको यहाँ पर मिनट में निकालना है, तो इस तरह से, अ, इसे माइनस करेंगे तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा R average is equal to minus one by two, और, अ, क्योंकि छोटी संख्या से बड़ी संख्या को आप घटा रहे हो तो यह आ जाएगा minus zero point two five mole per litre by one eighty four minute. फिर यहाँ पर आप, अ, अ, इसमें फिर आर एवरेज इसको और आगे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा ये zero point zero two five by three sixty eight. इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आंसर आता है six point seven nine into ten to the power minus four, uh, mole per litre per minute, क्योंकि हमको यहाँ पर क्वेश्चन में मिनट दिया हुआ था। तो इस तरह से हमारे पास देखें कि जो भी हमें, अ, जो सांद्रता में परिवर्तन की दर दी हो, समय दिया हो, तो हम इससे, अ, रेट ऑफ रिएक्शन, अभिक्रिया वेग को सबसे पहले हम लिखेंगे और उसके आधार पर हम औसत वेग की गणना कर सकते हैं। अब हमको यहाँ पर देख दूसरी जो, अ, प्रश्न दिया गया है वह है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के बनने की दर, उसके अपीयर होने की दर भी पता लगानी है। तो यहाँ पर आप देखिए कि रेट ऑफ रिएक्शन इक्वेशन में आप देख रहे हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन ये किसके बराबर है, plus one by four delta N O two by delta T के बराबर है। लेकिन हमको रेट ऑफ रिएक्शन तो हमने नाइट्रोजन पेंटॉक्साइड के आधार पर निकाल ली है, ठीक। अभी हमको क्या निकालना है, नाइट्रोजन पेन-, अ, डाइऑक्साइड के बनने की दर निकालनी है। और मैंने पहले ही बताया जब हम नाइट्रोजन, अ, डाइऑक्साइड की बनने की दर निकाल रहे हैं, यानी कि किसी उत्पाद के बनने की, अपीयर होने की दर निकालेंगे, तो वो वहाँ पर हम, अ, अ, वहाँ पर, अ, स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का उपयोग नहीं करेंगे। तो यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन हमको पता है, तो यहाँ पर हम, अ, लिख देंगे, अ, rate of reaction is equal to plus one by four delta N O two by delta T के बराबर है, ठीक। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, अ, रेट ऑफ रिएक्शन दी हुई है six point seven nine into ten to the power minus four, ये हमने रेट ऑफ रिएक्शन लिख दी, is equal to plus one by four Delta N O two by delta T. अब यहाँ पे से हम लेंगे, क्योंकि हमें निकालना है delta N O two by delta T, यानी कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के उत्पन्न होने की दर, और ये बराबर हो जाएगा six point seven nine into ten to the power minus four into four. वैसे भी आप देखें तो आपको समझ में आएगा कि जो रेट ऑफ रिएक्शन दी गई है वो किसके बराबर है, one by four N O two delta N O two by delta T के बराबर है। यानी कि जो अभिक्रिया की दर है वो नाइट्रोजन के उत्पन्न होने की दर के एक बटे चार भाग के बराबर है। तो यदि हम दोनों को बराबर करें तो हमको क्या करना होगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की जो बनने की दर है उसको चार गुना करना होगा, जो कि आपको वैल्यू यहाँ पर वही प्राप्त हो रही है। तो हमने रेट ऑफ रिएक्शन को चार से गुणा किया और इस तरह से जो रेट ऑफ रिएक्शन यानी कि सॉरी जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के उत्पन्न होने की दर यानी कि delta N O two by delta T जो हमें प्राप्त हो रहा है वो होगा two point seven two into ten to the power minus three पर मोल पर लीटर पर मिनट। यदि यहाँ पर आपको सेकंड में पूछता है तो आप उसको सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इस तरह से हम देखें कि जब हमें रेट ऑफ रिएक्शन ज्ञात करनी होगी तब हम अभिकारकों के डिसअपियर होने की दर या फिर उत्पादों के अपीयर होने की दर, वहाँ पर हम स्टोकियोमेट्रिक गुणांक का उपयोग करेंगे, उनका भाग देंगे। लेकिन केवल एक अभिकारक के ह्रास की दर या केवल एक उत्पाद के उत्पन्न होने की दर पूछता है तो वहाँ पर हम स्टोकियोमेट्रिक गुणांक का उपयोग नहीं करेंगे। वहाँ पर हम केवल उस अभिकारक या उस उत्पाद के समय के साथ सांद्रता में परिवर्तन की दर ज्ञात करेंगे। अभी जो आपने प्रश्न देखा उसमें आपको अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन की दर यानी कि वो डाटा दिया हुआ था। ये इस तरह से डाटा या वैल्यू न देकर कई बार आपको ग्राफ देकर भी अभिक्रिया का वेग ज्ञात करने के लिए दिया जाता है। उदाहरण के लिए हम दूसरा एक प्रश्न लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नाइट्रोजन के N2 के एक मोल तीन मोल हाइड्रोजन से क्रिया करके दो मोल अमोनिया के बनाते हैं। इस अभिक्रिया के लिए आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक ग्राफ दिया हुआ है। ये आपका सांद्रता समय कर्व दिया गया है और ये सांद्रता समय कर्व है वह हाइड्रोजन के डिसअपियर होने के लिए, जैसा आप देख रहे हैं कर्व क्योंकि घटता हुआ कर्व है तो ये हाइड्रोजन के डिसअपियर होने की दर को दर्शाता है। अब इसके इस प्रश्न के साथ आपको पूछा जा रहा है कि इस अभिक्रिया के लिए आप अभिक्रिया की दर रेट ऑफ रिएक्शन दीजिए, साथ ही साथ यहाँ पर नाइट्रोजन के डिसअपियर होने की, ह्रास होने की दर भी आपको बतानी है।
तो सबसे पहले हम रेट ऑफ रिएक्शन के लिए इक्वेशन लिखते हैं। यहाँ पर हो जाएगा ये minus delta N two by delta T is equal to minus one by three delta H two by delta T is equal to ये हो जाएगा plus one by two N H delta N H three by delta T. इस तरह से हम रेट ऑफ रिएक्शन इनके लिए लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए सभी वैल्यू में से हमको delta H two by delta T, जो ग्राफ दिया हुआ है उसमें हमको delta H two by delta T की वैल्यू प्राप्त हो सकती है। तो यहाँ पर हम देखें कि यहाँ पर जो समय दिया हुआ है T one time two second है, टी टू टाइम आपका फोर सेकंड पर है, और टी वन टाइम पर आप देख रहे हैं कि जो सांद्रता है वो टेन मोल पर लीटर है। फोर सेकंड वाले में जब आप टाइम देख टाइम पर हम देखें तो सांद्रता है हाइड्रोजन की वह घटकर सिक्स मोल पर लीटर हो गई है। तो इस आधार पर हम डेल्टा एच टू निकाल सकते हैं। तो डेल्टा एच टू के ह्रास होने की दर है ना, यहाँ पर हमको प्राप्त हो सकती है। अब डेल्टा एच टू के ह्रास होने की दर कैसे निकलेगी, minus delta H two by delta T, ये हो जाएगा आपका minus delta T two time पर हाइड्रोजन की सांद्रता माइनस टी वन टाइम पर हाइड्रोजन की सांद्रता बाई हो जाएगा T two by T one. अब यहाँ पर लिख सकते हैं हम जो एच टू की टी टू टाइम पर सांद्रता कितनी है सिक्स और एच टी वन टाइम पर सांद्रता है टेन, तो सिक्स माइनस टेन बाई हो जाएगा फोर माइनस टू, और इसको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आएगी minus two mole per litre per second. तो ये हमें क्या प्राप्त हुई है, ये हमें प्राप्त हुआ है हाइड्रोजन के डिसअपियर होने की दर, है ना। अब ये रेट ऑफ रिएक्शन नहीं है, रेट ऑफ रिएक्शन निकालने के लिए तो अब हमको फिर से इनकी कंपेयर करना पड़ेगा। रेट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर है, minus one by three delta H two by delta T के बराबर है। देखिए जब हम रेट ऑफ रिएक्शन निकालेंगे तो उस समय हम क्या करेंगे, वहां पर हम जो सामने स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट दिया हुआ है उसका, उसको डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर वैल्यू आप लिखिए is equal to minus one by three delta H two by delta T. अब is equal to ये हो जाएगा minus one by three into delta H two by delta T की वैल्यू आपने निकाली है माइनस टू, इसे यहाँ पर रख देंगे। तो रेट ऑफ रिएक्शन हमें क्या मिल जाएगा, two by three mole per litre per second. ठीक, तो इस तरह से हमने रेट ऑफ रिएक्शन इस ग्राफ के द्वारा जो हमें हाइड्रोजन के डिसअपियर होने की दर का ग्राफ था उसके द्वारा हमने निकाल ली। दूसरा पॉइंट जो दिया हुआ है वो हमें ज्ञात करना है नाइट्रोजन के अपीयर होने की दर। नाइट्रोजन के अपीयर होने की दर, यहाँ पर आप जो रेट ऑफ रिएक्शन हमने शुरू में देखा है तो आप देख रहे हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन नाइट्रोजन के delta N two by delta T के बराबर है। बिल्कुल, यानी कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है वही नाइट्रोजन के डिसअपियर होने की दर है। तो नाइट्रोजन के डिसअपियर होने की दर यानी कि delta N two by delta T, ये भी किसके बराबर हो जाएगी, रेट ऑफ रिएक्शन यानी कि two by three mole per litre per second के बराबर हो जाएगी। तो इस तरह से जो भी आपको सांद्रता में परिवर्तन का यदि डाटा दिया हो या फिर इस प्रकार के ग्राफ दिए हों, सबसे पहले हम अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया दर का इक्वेशन लिखते हैं और उसके आधार पर एक दूसरे से कंपेयर करके हम अभिक्रिया का रेट ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर सकते हैं या किसी भी अभिकारक के ह्रास की दर ज्ञात कर सकते हैं या किसी भी उत्पाद के उत्पन्न होने की दर, अपीयर होने की दर ज्ञात कर सकते हैं। अभिक्रिया दर को जानने के बाद आइए अब हम जानते हैं अभिक्रिया वेग या अभिक्रिया दर को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। Factor affecting rate of reaction. जब हम कोई अभिक्रिया करते हैं तो बहुत से ऐसे कारक होते हैं जो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करते हैं, जैसे अभिकारकों की प्रकृति या फिर अभिक्रिया की, अभिकारकों की सांद्रता, तापमान, उत्प्रेरक या फिर विकिरणों की उपस्थिति। ये सारी चीज़ें अभिक्रिया की दर को प्रभावित करती हैं। क्योंकि हम अभिक्रिया की दर को केवल केवल एक बैलेंस समीकरण के द्वारा प्राप्त नहीं करते, इसे हम प्रयोगात्मक रूप से ज्ञात करते हैं और इसीलिए अभिक्रिया की दर भिन्न-भिन्न प्रायोगिक परिस्थितियों पर भी निर्भर करती है। तो पहले हम देखते हैं कि वो कौन-कौन से कारक हैं जिनसे अभिक्रिया की दर प्रभावित होती है। सबसे पहले हम देखें अभिकारकों की प्रकृति। तो इसके पहले भी हमने उदाहरण देखा है कि जब अभिकारक आयनिक प्रकृति के होते हैं तो अभिक्रिया की दर तीव्र होती है, है ना, क्योंकि जब आयन फॉर्म में होंगे, उदाहरण के लिए हमने देखा था कि सोडियम क्लोराइड की क्रिया जब हम सिल्वर नाइट्रेट के साथ कराते हैं तो दोनों के जो सॉल्यूशन होते हैं बिल्कुल कलरलेस होते हैं और जैसे ही हम उनको आपस में मिलाते हैं तुरंत हमें वाइट सफ़ेद कलर का अवक्षेप सिल्वर क्लोराइड का प्राप्त हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर जो आयन है वह अस्थायी होते हैं और तुरंत अभिक्रिया करके एक कंप्लीट सॉलिड बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखें जब आयनिक अभिकारक होंगे तो अभिक्रिया की गति तीव्र होगी। वहीं पर यदि कोवलेंट बंध वाले जो अभिकारक होंगे, जैसे कि हम देखें कि हाइड्रोजन और नाइट्रोजन की जब क्रिया होती है और उनसे अमोनिया बनती है तो नाइट्रोजन के बीच जो बंध है ट्रिपल बंध वो टूटेंगे, फिर हाइड्रोजन के बंध टूटेंगे और उसके बाद फिर नए बंध अमोनिया के लिए बनेंगे। तो यहाँ पर समय लगता है और इसीलिए अभिक्रिया की दर यहाँ पर थोड़ी धीमी होती है। इसी तरह से हम देखें कि जब अभिकारकों के अणु समान आकार और समान साइज के होते हैं तो वहाँ पर अभिक्रिया की गति तीव्र होती है, यानी कि जो अभिकारक के अणुओं की साइज है ना ये समान होगी तो वहाँ पर अभिक्रिया तीव्र गति से होती है। लेकिन यदि क्योंकि वहाँ पर संघट्ट या कोलिजन जो होगा वो ज़्यादा मात्रा में होता है। दूसरी ओर जब ये असमान साइज के होते हैं तो अभिक्रिया की दर कम हो जाती है। इसी प्रकार से हम देखें कि जो अभि अभिकारक यदि का स्थायित्व या फिर बनने वाले उत्पाद का स्थायित्व भी अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है। यदि अभिकारक ज़्यादा स्थायित्व है तो हर स्पीसीज स्थायित्व प्राप्त करना चाहती है। यदि अभिकारक स्थायी है तो वह आसानी से उत्पाद में परिवर्तित होना नहीं चाहेगा। उसके लिए हमें विभिन्न कंडीशंस, ताप, दाब तरह की कंडीशन का इस्तेमाल करना होता है। वहीं पर यदि अभिकारक अस्थायी है तो वह तुरंत क्रिया करके एक स्थायी उत्पाद में परिवर्तित होना चाहेगा और इसीलिए अभिक्रिया की दर तीव्र हो जाती है। यानी कि हम कहें कि जो अभिक्रिया की दर होती है वह उत्पाद के बनने के, उत्पाद के स्थायित्व के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, जबकि अभिकारकों के स्थायित्व के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। दूसरी ओर हम देखें कि जो अभिकारकों की भौतिक अवस्था, यहाँ पर ये भी अभिक्रिया की दर को प्रभावित करती है। नेचुरली जब अभिकारक या तो गैसीय अवस्था में होंगे या द्रव अवस्था में होंगे या फिर ठोस अवस्था में होंगे, तो अभिकारक जब गैसीय अवस्था में है तो उनमें गैसीय अवस्था के अणु में तीव्र गति से वो गति करते रहते हैं, तो एक दूसरे के पास ज़्यादा इंटरेक्शन करेंगे और जल्दी क्रिया होगी। वहीं यदि दो ठोसों के बीच अभी आप, आप क्रिया करा रहे हो तो वहाँ पर आप देखेंगे कि ठोसों के अणु में गति मूवमेंट ज़्यादा नहीं होता है और इसलिए अभिक्रिया की दर धीमी होती है। तो अभिक्रिया की दर भौतिक अवस्था से भी प्रभावित होती है। गैसों में ये के लिए सबसे अधिक, द्रव के लिए उससे कम और ठोसों के लिए उससे भी कम होती है। इसी तरह से हमने सरफेस केमिस्ट्री जब हम पढ़ रहे थे तो हमने जाना था कि अभिकारकों के पृष्ठ का क्षेत्रफल भी अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है। जितने छोटे अभिकारक के अणु होंगे उतना ज़्यादा पृष्ठ क्षेत्रफल ज़्यादा होगा। एक बल्क के बीच अभिक्रिया कराएं या फिर उसी को पाउडर रूप में हम कर दें तो जितने छोटे-छोटे कण हम उनके करेंगे उनका सरफेस एरिया उतना ज़्यादा बढ़ जाता है और अभिक्रिया की दर उतनी अधिक हो जाती है। इसी प्रकार से हम देखें विकिरणों की उपस्थिति, बहुत सारी ऐसी फोटो सेंसिटिव रिएक्शंस होती हैं जो कि अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करती, बल्कि उनकी अभिक्रिया की दर रेडिएशंस पर, विकिरणों की उपस्थिति पर निर्भर करती है। जितनी ज़्यादा हम वहाँ पर फोटोन अप्लाई करेंगे, जित-, उतनी ज़्यादा, अ, बनने की, उत्पाद बनने की दर होती है। उदाहरण के लिए हम देखें कि जो हाइड्रोजन गैस और क्लोरीन गैस, इनके बीच जब क्रिया होती है तो अंधेरे में वो क्रिया कराएँ तो बहुत ही धीमी गति से होगी, है ना, लेकिन यदि सूर्य के प्रकाश में वो क्रिया होती है तो बहुत तेज़ी से ये अभिक्रिया होकर, अ, एच सी एल का निर्माण करते हैं। इसी तरह से जो, अ, पांचवा कारक है वह है उत्प्रेरक की उपस्थिति। आपने सरफेस केमिस्ट्री में भी देखा है कि जो उत्प्रेरक होते हैं वो अभिक्रिया की दर को बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन ये किस तरह से, अ, बढ़ाते हैं, ये जो एक्टिवेशन एनर्जी होती है, है ना, क्योंकि, अ, कोई भी अभिकारक के अणु तभी उत्पाद में परिवर्तित होंगे जब उनके पास एक मिनिमम एक्टिवेशन एनर्जी प्राप्त हो जाएगी। जो उत्प्रेरक है वह उस पाथ को बदल देते हैं, है ना, यानी कि उस एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देते हैं और इसीलिए कैटलिस्ट या उत्प्रेरक की उपस्थिति में अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण कारक आता है तापमान। तापमान अभिक्रिया की दर को, रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ाता ही है। बहुत से प्रायोगिक, अ, उस परिणामों के आधार पर निष्कर्ष निकलता है कि अभिक्रिया के तापमान को 10 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ा दिया जाए तो उसकी अभिक्रिया के वेग में दुगने से तिगुनी वृद्धि हो जाती है। और, अ, इसको, अ, अच्छे से हम समझेंगे आगे आर्हेनियस इक्वेशन के द्वारा।